हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आप सभी के पसंद यूट्यूब चैनल Rai Educational में। सामान्य ज्ञान की वीडियोस लगातार आप लोगों के लिए हम लगातार प्रेषित कर रहे हैं। उसी क्रम में आज हम लोग बातचीत करेंगे टॉप पंद्रह प्रश्नों की। और अगर आप Gk की पढ़ाई कर रहे हैं तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है और आप अपनी सेल्फ एनालिसिस करते जाते हैं, क्योंकि ये सभी जो वीडियोज़ हैं, सभी प्रश्न जो हैं पिछले कम से कम दस वर्षों के प्रश्न पत्रों से, सारे वनडे एग्जाम से मिक्स प्रश्नों को हम उठा रहे हैं और आप सभी एक दूसरी प्रतियोगिता एवं परीक्षाओं के लिए बहुत उपयोगी है। तो चलिए देर न करते हुए वीडियो शुरू करते हैं और उम्मीद करते हैं कि आप बहुत अच्छे से सारे प्रैक्टिस पेपर क्वेश्चंस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। तो सबसे पहले बातचीत करेंगे, पिछली वीडियो में आप सभी से एक चैलेंज क्वेश्चन हम पूछते हैं और इस वीडियो में भी पूछेंगे एक चैलेंज क्वेश्चन। और पिछली वीडियो में मैंने आप लोगों से एक चैलेंज क्वेश्चन पूछा था कि भूकंप को किस यंत्र से मापा जाता है, स्टेथोस्कोप, सिस्मोग्राफ, अल्टीमीटर या हाइग्रोमीटर। तो आप सभी बंधुओं ने, आप सभी मित्रों ने बेहतरीन आंसर दिया है, सिस्मोग्राफ। तो भूकंप को जो यंत्र मापता है वो उसको बोलते हैं सिस्मोग्राफ। और जिस स्केल पे उसकी मेज़र की जाती है कि किस कितने पॉइंट का ये भूकंप रहा, इसकी तीव्रता कितनी रही है ना, तो वो उसको हम लोग बोलते हैं रिक्टर स्केल। ठीक है ना, आप सभी ने बहुत अच्छे से आंसर दिया, thank you. चलिए लास्ट में, लास्ट तक बने रहिएगा, लास्ट में भी एक चैलेंज, हर वीडियो की तरह लास्ट में भी एक चैलेंज क्वेश्चन आप सभी के लिए रहेगा। और I hope कि आपकी सबकी तैयारी अच्छी चल रही होगी इन सारी एनालिसिस के बाद। क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट करते हैं। राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया किस देश के संविधान से ली गई थी? पिछली वीडियो में मैंने बात की थी कि राष्ट्र राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया हम अनुच्छेद इकसठ के अंतर्गत देख सकते हैं। और तो ये किस देश से हमने आ, उठाया है? आपके ऑप्शन अमेरिका, जापान, सोवियत संघ या आयरलैंड। तो वीडियो पॉज करके आप आंसर दे सकते हैं, मैं इसका आंसर बताता चलता हूँ। तो राष्ट्रपति पर महाभियोग की जो प्रक्रिया है वह हमने अमेरिका के संविधान से उठाया है और ये आर्टिकल इकसठ के अंतर्गत आपको देखने को मिल जाती है संविधान के। चलिए आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारतीय संविधान के अनुसार भारत का प्रथम नागरिक निम्न में से कौन होता है? प्रधानमंत्री, लोकसभा अध्यक्ष, राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति। तो हमारा जो भारतीय संविधान कहता है उसके अनुसार प्रथम जो नागरिक होता है वो हमारा राष्ट्रपति यानी कि हमारा प्रेसिडेंट होता है। और हम लोग ये लिखा हुआ पाते हैं कि president is the first person of our nation या our country. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस तिथि को यानी किस डेट को प्रत्येक वर्ष सुभाष चंद्र बोस की जयंती हम लोग मनाते हैं? तेईस जनवरी, बाईस जनवरी, इक्कीस जनवरी या बीस जनवरी। तो प्रत्येक वर्ष को नेताजी सुभाष चंद्र बोस की हम लोग जो जन्मतिथि मनाते हैं वो तेईस जनवरी को प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। और आप सभी को पता है कि सुभाष चंद्र बोस जी का हमारे स्वतंत्रता संग्राम में अभूतपूर्व योगदान रहा है और ऐसे वीरों को हमारी तरफ से सत सत नमन हर बार रहता है। और इनके द्वारा एक फ़ौज की एक फ़ौज की स्थापना की गई थी। अगर आपको उस फ़ौज का नाम याद हो तो ज़रूर कमेंट करिएगा, ठीक है। चलिए आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि प्रधानमंत्री निम्न में से किसके द्वारा बनाया जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। निर्वाचन के द्वारा, मनोनयन के द्वारा, नियुक्ति के द्वारा या भर्ती के द्वारा। तो किसी देश के प्रधानमंत्री, यहाँ पे हम पार्टिकुलर अपने देश की अगर बात करें तो प्रधानमंत्री का जो प्रोसेस है, जो नियम है, वो आपकी किसके द्वारा, निर्वाचन के द्वारा ही बनाया जाता है। हम लोग निर्वाचन करते हैं, प्रत्येक व्यक्ति अपने मत का प्रयोग करता है, है ना, और निर्वाचित करते हुए प्रधानमंत्री पद तक लेकर जाता है। अब यहाँ पर सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है आप सभी से कि हर व्यक्ति का अपना अपना प्रोसेस, जैसे प्रधानमंत्री का तो निर्वाचन के द्वारा होता है, सभी लोग, हम लोग सांसदों को वोट करते हैं, सभी सांसद बन जाते हैं, फिर उन सांसदों में आपस में आपस मत होती है और वो लीड कर जाता है और उनको बना दिया जाता है उन दलों का सर्वोच्च, और उनको हम लोग प्रधानमंत्री कहते हैं। तो वीडियो अगर आपको पसंद आ रहा हो मित्रों तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नहीं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। चलिए आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, मंत्रिमंडल की बैठक की अध्यक्षता राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री। तो जब भी मंत्रिमंडल की बात आएगी कैबिनेट मिनिस्ट्री में पूरे मंत्रियों के मंडल की, तो उसका लीडर हमेशा होता है आपका प्रधानमंत्री। प्रधानमंत्री जो होता है वो लीडर होता है मंत्रिमंडल की कोई भी बैठक हो उसकी अध्यक्षता वहीं करता है, ठीक है। ज़रूर कमेंट करिएगा मित्रों, बताइएगा आपने 15 आउट ऑफ कितना अटेम्प्ट किया है और आपकी तैयारी कैसी चल रही है, और जो भी प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है आप कोशिश करते रहिए, नहीं जानते तो आप उसको पढ़ते रहिए ताकि आपकी भी पढ़ाई और आपकी जो मजबूत स्थिति है वो भी बनी रहे सबको डिफेंड करने के लिए। तो वीडियो को like, share, subscribe the bell icon और विजिट करिए प्लेलिस्ट। डिस्क्रिप्शन में कई ढेर सारी प्लेलिस्ट है, आप लोगों के लिए ही बनाई गई है, आप उसका सदुपयोग कर सकते हैं। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, तो आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मित्रों। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान निम्न में से कौन सा है? जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान, हेमिस राष्ट्रीय उद्यान, कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान या काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान। तो आप सभी को अगर पता हो तो भारत का जो प्रथम राष्ट्रीय उद्यान है वो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है। जी हाँ, जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान अगर आप सभी अच्छे से समझते हो तो ये आपके उत्तराखंड राज्य में अवस्थित है। जी हाँ, और ये 1935 में 1935 में ये उत्तराखंड में अवस्थित किया गया था। इसको भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान बनाने का गौरव प्राप्त है या बनने का गौरव प्राप्त है। लेकिन जब उन, ध्यान से एक बात समझ लीजिएगा, 1935 में जब इसको पहला भारत का राष्ट्रीय उद्यान बनाया गया था तब इसका नाम जिम कॉर्बेट नहीं था, तब इसका नाम था हेली राष्ट्रीय उद्यान। क्या नाम था? हेली राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है ना। तो अगर कहीं आपको हेली मिले तो समझ जाइएगा वो जिम कॉर्बेट का ही नाम है। हाँ, अभी यह बात आ जाती है कि जिम कॉर्बेट कब पड़ा, तो जिम कॉर्बेट उन्नीस सौ सत्तावन से इसका नाम बदल कर रख दिया गया। और यहाँ पर जब शुरुआत में खोला गया था, हेली राष्ट्रीय उद्यान बनाया गया था, तो यहाँ पर ज़्यादातर बंगाल टाइगर के प्रिजर्वेशन के लिए ये पहला राष्ट्रीय उद्यान बनाया गया था। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। चले आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, चंद्रमा पर कदम रखने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? नील आर्मस्ट्रॉन्ग, राकेश शर्मा, तेनजिंग नोर्गे या एडविन एल्डविन। तो चंद्रमा की जब बात की जाती है तो उस पर प्रथम व्यक्ति जिन्होंने कदम रखा था तो वो थे कौन? नील आर्मस्ट्रॉन्ग। कौन थे मित्रों? नील आर्मस्ट्रॉन्ग। और इन्होंने चंद्रमा पर कदम प्रथम बार में रखा था। अब यहाँ पर बात आ जाती नील आर्मस्ट्रॉन्ग किस देश के नागरिक थे, तो नील आर्मस्ट्रॉन्ग जो थे मित्रों ये किस देश के नागरिक थे? ये थे आपके रूस के, ये रूस के नागरिक थे और इन्होंने 12 अप्रैल 1961 को ये कारनामा करके दिखाया था। ठीक है, चलिए, और राकेश शर्मा कौन थे? राकेश शर्मा ये भारत के थे। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, देश का पहला लौह इस्पात कारखाना कब और कहाँ स्थापित किया गया? उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी कुल्टी पश्चिम बंगाल, उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी आसनसोल पश्चिम बंगाल, उन्नीस सौ सत्तावन सत्तानवे ईस्वी दार्जिलिंग, या इनमें से कोई नहीं। तो देश का जो प्रथम लौह इस्पात कारखाना है मित्रों ये आपके अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी कुल्टी पश्चिम बंगाल में स्थापित किया गया। जी हाँ, इस चीज़ को याद रखिएगा। अब दूसरा यहाँ पे लिखा है उन्नीस सौ सैंतीस आसनसोल पश्चिम बंगाल। तो उन्नीस सौ सैंतीस में आसनसोल पश्चिम बंगाल में आपका देश का पहला एल्युमिनियम इस्पात कारखाना कह सकते हैं आप कि यहाँ पर अवस्थित किया गया था। तो याद रखिएगा आसनसोल पश्चिम बंगाल उन्नीस सौ सैंतीस में देश का पहला एल्युमिनियम संयंत्र स्थापित किया गया। और यहाँ पे अगला है अट्ठारह सौ सत्तानवे ईस्वी दार्जिलिंग। तो अट्ठारह सौ सत्तानवे ईस्वी दार्जिलिंग में आपका देश का पहला पानी से संयंत्रित जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन की बात की जाती है तो दार्जिलिंग में ही अवस्थित किया गया था। ठीक है, I hope आपको कई ढेर सारी जानकारी यहाँ से प्राप्त हुई होगी। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। पंचायती राज के बारे में तो कई ढेर सारी चीज़ें हम लोग जानते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं निम्न में से किस राज्य ने अभी तक पंचायती राज व्यवस्था जो है लागू नहीं किया है? केरल, नागालैंड, पश्चिम बंगाल या आसाम। तो पंचायती राज व्यवस्था को जो अभी तक नहीं लागू कर पाया वो है आपका नागालैंड। जी हाँ, नागालैंड राज्य में अभी तक पंचायती राज व्यवस्था लागू नहीं की गई थी। तो बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा। चलिए अब यहाँ पे पंचायती राज व्यवस्था की बात आ गई है, तो क्या आप बता सकते हैं कि देश का प्रथम राज्य जिसने पंचायती राज व्यवस्था को लागू सबसे पहले किया था?
आई होप आप कमेंट करेंगे इस चीज़ को, ठीक है। चलिए आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में पहला समाचार पत्र किसने शुरू किया गया था? दादा भाई नौरोजी, सैयद अहमद खान, रविन्द्रनाथ टैगोर या जेम्स हिक्की। तो चलिए इसके बारे में डिटेल आपको बताते हैं। भारत का जो पहला समाचार पत्र था वो आप सभी को पता है वो कौन सा था? बंगाल गजट। ये तो सबको आई होप एकदम रटा होगा, है ना। बंगाल गजट को भारत का पहला समाचार पत्र कहते हैं और ये आपके जेम्स हिक्की द्वारा ही ये संपादित किया गया था या शुरू किया गया था कह सकते हैं। और इसको टोटल इंग्लिश में ही शुरू किया गया था। और ये कहाँ से प्रकाशित हुआ था मित्रों? ये कलकत्ता से प्रकाशित हुआ था और 1780 में इसकी प्रकाशन वर्ष है। पुनः बता दूं, 1780 में जेम्स हिक्की के द्वारा बंगाल गजट नामक प्रथम समाचार पत्र इंग्लिश में कलकत्ता से प्रकाशित किया गया। तो इस एक प्रश्न में आपने पांच पांच प्रश्नों के उत्तर प्राप्त किए। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतरिक्ष में जाने वाला प्रथम इंसान कौन है? बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। Yuri Gagarin, Valentina Tereshkova, Rakesh Sharma या लाइका। तो अंतरिक्ष में जाने वाला प्रथम इंसान कौन है? ये है आपका यूरी गागरिन। जी हाँ, यूरी गागरिन जो हैं ये अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम इंसान हैं। इनके अलावा वेलेंटीना तेरेश तेरेश्कोवा जो आप जान रहे हैं ये प्रथम महिला हैं अंतरिक्ष में जाने वाली। राकेश शर्मा आपके भारतीय हैं। लाइका ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको याद होगा अगर, तो ये प्रथम कह सकते हैं कि कुतिया जो है, बिच जो इंग्लिश में लोग यूज़ करते हैं, ये पहली बार इसको अंतरिक्ष में भेजा गया था। ठीक है, चलिए आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का जो उपराष्ट्रपति।